असलाम अलेकुम आज हम बनाएंगे चिकन पकोड़ा तो यह बहुत ही एजी है और बहुत ही खाने में टेस्टी है तो इसको बनाने के लिए हमने यहां पर लिया है 200 ग्राम चिकन जिसको हमने छोटे-छोटे टुकडों में कट कर लिया है यहां पर हम डालेंगे आधा चमश चली फ्लैक्स और एक चमश भुना वजीरा और एक चमश चाट मसाला और आधा चमश हम हल्दी पाउडर डालेंगे यहां पर और एक नीबु को हम अच्छे से इसमें निचोड देंगे इन सबी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहां पर हम एक चमश द्रख लेसन का पेस्ट डालेंगे और फिर हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और इसको हम 20 मिनट के लिए रेस्ट पर रग देंगे वने लिया है चाहा चलूर चाहीश मैदे माईदा और उसको पैस्ट बना लिया है तोड़ के प्रेस्टें durum एक पानिन दाल लें पानी दालो करणे 만든 यह दिखन अजया, और यहां पर है ब्रेट क्रम्स अपर है नहीं गारी क्रम्सầnम्म के अप्र content कोरने माईदा इसमें हमने तेल डाल दिया है तेल हमारा अच्छे से गरम हो जाएगा तब ही हम अपने चिकन के पीस इसमें एड़ करेंगे इसी तरीके से सारे हम पीस तयार कर लेंगे यहां पर हमारे सारे पीस तयार हो गए है तो चलिए गैस को हमने लो मेडियम फ्लेम पर कर लिया है और इसमें हम अपने चिकन के पकोड़े को एड़ कर देंगे और इसे हमें जल्दवाजी में नहीं पलटना है जब इसकी एक साइट अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए इसको बहुत ही दीमियाज में पकाना है जिससे हमारे चिकन बहुत ही अच्छे से अंदर तक गल जाए जब इनकी एक साइट बहुत अच्छे से गोल्डन और फिर इसी तरीके से पलट कर भी हमें अच्छे से तल लेना है और यह हमारे देके क्रिस्पी से चिकन पकॉड़ा बनकर तयार हो गए हैं और अब हमने इसको निकाल लिया है अब हम इसमें दूसरा बैज डालेंगे और उनको भी इसी तरीके से तल लेंगे और यहां पर हम लेंगे टमाटो केचप और हमारे चिकन के पकॉड़े बहुत ही शानदार बनकर तयार हो गए हैं और टमाटो केचप के साथ इनको सर्व करेंगे तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में अल्लाहाफीज इसी नेक्सराम लेज़ भीज़न अल्लाहाफी वीज़न किसी तरीका अल्लाहाफी प्रॉट तो ग्वे देख प्रॉबन